पालतू जानवरों को पालें, लेकिन टीकाकरण अवश्य करवा लें। नमस्कार, मैं हूं नीता कौशिक और आप देख रहे हैं Doordarshan Haryana. आज World Rabies Day के इस कार्यक्रम में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि हम सभी जानते हैं, दुनिया भर में 28 सितंबर को World Rabies Day मनाया जाता है और इसी के वजह से ये विश्व को एकजुट करने का काम करता है रेबीज की खिलाफ जो चल रही है उस लड़ाई के विरुद्ध। लेकिन इसके बावजूद आज भी आमजन है वो रेबीज को लेकर बहुत कम जागरूक है, जबकि ये एक बहुत ही जानलेवा बीमारी है। तो आइए आज बात करते हैं कि रेबीज की बीमारी क्या है और कैसे फैलती है, क्या इसके लक्षण है और क्या इसके उपचार है। तो चलिए आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर अजय चुग। डॉक्टर अजय जी, आपका हमारे स्टूडियो में बहुत हार्दिक स्वागत है। डॉक्टर अजय जो कि physician MD medicine civil hospital Hisar से हैं और आफ्टर एमडी उनका पाँच साल का अनुभव रह चुका है। अभी हाल ही में वो कोविड आइसोलेशन वार्ड और मेडिसिन डिपार्टमेंट के जो हैं इंचार्ज रह, रह रहे हैं, अभी भी हैं। तो सर आप बताएं कि ये रेबीज बीमारी क्या है और ये किस तरह से ह्यूमन बींग्स को इम्पैक्ट करती है?
देखिए, रेबीज़ जो है एक ऑलमोस्ट 99% फैटल डिजीज़ है और ये वायरस से फैलती है। रेबीज़ वायरस जो कि लाइसा वायरस होता है उससे फैलती है और ह्यूमंस में मोस्टली 99% जो है वो डॉग बाइट्स के थ्रू फैलती है। डॉग बाइट्स होने के बाद आमतौर पे हम जो स्ट्रे डॉग्स हैं या हमारे पेट्स डॉग्स हैं उसमें हम कई बार लापरवाही बरत जाते हैं, उसकी वजह से हमें रेबीज़ का संभावना रहती है। दुनिया भर में उनसठ हज़ार केस साल में पाए जाते हैं और इंडिया में जो एनसीडीसी की रिपोर्ट कहती है वो बीस हज़ार केस एनुअली मिल रहे हैं हमें रेबीज़ के। रेबीज़ का वायरस होने की वजह से इसका जो ट्रीटमेंट है वो हम वैक्सीनेशन के थ्रू ही करते हैं। पोस्ट एक्सपोजर, काटने के बाद हमें जब वायरस होने की संभावना रहती है तब हम इसके वैक्सीनेशन करवाते हैं, या हम किसी ऐसे एंडेमिक एरिया में हैं या हम ऐसे प्रोफेशन में हैं जो कि वेटनरी वाला प्रोफेशन है, वहाँ पे हम प्री एक्सपोजर, मतलब काटने से पहले हमें उम्मीद है तो हम प्री एक्सपोजर प्रोफाइलेक्सिस लेते हैं। रेबीज़ का वायरस होने की वजह से कोई भी वायरल डिजीज़ होती है उसका जो एंटीवायरल जो डिजीज होता है वो ढूंढना आमतौर पर मुश्किल होता है क्योंकि वायरस जो है वो म्यूटेट करता रहता है। तो इसलिए हमारा वैक्सीनेशन ही होता है। जितनी भी हमारी वायरस की जो बीमारियां हुई हैं वो इरेडिकेट हुई हैं, वो वैक्सीनेशन के थ्रू ही हुई हैं। वैक्सीनेशन का जो प्रोसेस है वो हमारे गवर्नमेंट हॉस्पिटल में भी अवेलेबल रहता है, वाइडली अवेलेबल है और इंजेक्शंस के थ्रू हम इस चीज़ को हम प्रिवेंट कर सकते हैं।
ओके सर, मेडिकल सेक्टर में इतनी एडवांस रिसर्च होने के बावजूद इस रैबिज के लिए हम एक स्पेसिफिक ट्रीटमेंट क्यों नहीं ढूंढ पा रहे हैं? यानी कि आज भी रैबिज कहीं ना कहीं हम सब के लिए एक चुनौती है, तो इसके पीछे क्या वजह है?
देखिए, वायरल डिजीज कोई भी होगी उसके लिए जो एंटीवायरल मेडिसिन होती है वो लगातार कामयाब नहीं रह सकती है। इवन जैसे कोविड भी एक वायरस है, इन्फ्लुएंजा भी है, ये म्यूटेशन होती रहती है इसके अंदर। एंटीवायरल इवन एचआईवी भी है, तो हम इन ड्रग्स का एंटीडोट जो होता है वो मोस्टली मिल नहीं पाता, क्योंकि वायरस जो है वो हमारे जो बॉडी के बाहर है वो नॉन लिविंग बीइंग है। वायरस जब बॉडी में आता है तभी वो मल्टीप्लाई करता है और रिजर्वर की तरह काम करता है। जब बाहर है तो वो नॉन लिविंग है, नॉन लिविंग थिंग्स को आप नहीं मार सकते। जब बॉडी के अंदर आ रहा है तो वो मल्टीप्लाई कर रहा है। इस वजह से वायरस के अगेंस्ट जो हमारे मॉलिक्यूल्स होते हैं या जो भी रिसर्च पर्पस होता है वो एक लिमिटेड वे में दायरे में काम करता है, और प्रिवेंशन और वैक्सीनेशन ही इसका मोस्टली एक हथियार होता है जो कि स्पेसिफिक ट्रीटमेंट नहीं होता है।
जी जी, और इसी वजह से हम कोई स्पेसिफिक ट्रीटमेंट नहीं दे पा रहे हैं।
वायरल डिजीज आमतौर पे मतलब सभी के लिए।
सर, हर कोई जानता है जैसे रे, रेबिज जो बीमारी है वो इन्फेक्टेड डॉग बाइट्स की वजह से ही होती है। क्या ये दूसरे जानवर के काटने से भी होती है या फिर सिर्फ डॉग बाइट्स की वजह से ही होती है?
हाँ जी, देखिए क्या है कि ये डॉग बाइट्स हैं 99% जो होती हैं रेबीज के अंदर केस होते हैं हमारे, मतलब जो वैसे एनिमल बाइट से होता है हमारा, एनिमल बाइट्स में 99% डॉग बाइट्स होती है, 1% दूसरी बाइट्स होती हैं।
जी।
और प्रेवलेंट जो है ये एनिमल्स जो दूसरे हैं इसके अंदर हमारा फोक्स फोक्सिस आ गई, लोमड़ी होगी, लियाना होगी, मंगूज हो गया और बैट्स। बैट्स बहुत बड़ा रिजर्वोयर है कोरोना इसका रेबीज वायरस का, तो उसकी वजह से उनके बाइट्स की वजह से हमें हो सकता है, लेकिन मोस्टली जो रीजन है वो डॉग बाइट्स रहता है।
ओके, तो सर रेबिज को फैलने से रोकने के लिए इसके जो प्रिवेंटिव मेजर्स हैं वो क्या-क्या हैं, आप हमारे दर्शकों को बताएं।
देखिए, जो सबसे बड़ा जो रीज़न है हमारे इसमें ये डॉग बाइट है। तो हमारे अगर हमारे पास पेट्स हैं तो पेट्स को हमें वैक्सीनेट करना चाहिए। हमारे जितने भी अगर हमने डॉग्स के रूप में पेट्स के रूप में अपने घर रखते हैं तो विदाउट रेबीज़ वैक्सीनेशन वो नहीं होने चाहिए। अगर हम रेबीज़ वैक्सीनेशन करवा के रखें डॉग्स का तो वो काफ़ी हद तक हम डॉग्स के वैक्सीनेशन के थ्रू हम उसको प्रिवेंट कर सकते हैं। सेकेंडली, अमेरिका में भी यही हुआ है कि उन्होंने वाइल्ड डॉग्स को और पेट डॉग्स को वैक्सीनेट करके डॉग रेबीज को ऑलमोस्ट इरेडिकेट कर चुके हैं। वहाँ जो वायरस आ रहा है अमेरिका में वो बैट्स वायरस के थ्रू रेबीज आ रहा है और वो भी साल में एक या दो डेथ होती हैं, जबकि हमारे यहाँ पे जो डेथ्स हैं वो बीस हज़ार के आसपास है और हमारे यहाँ स्ट्रे डॉग्स की पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है और उसकी वजह से हम इस चीज़ को कंट्रोल नहीं कर पाते। दूसरी बात है कि अब हम उसको आ, आ, अब अगर हमें मान लो कि हमें पता नहीं होता कि डॉग हमें काट के गया है, वो कैसे काट के गया, अभी रेबीज था क्या नॉन रेबिड था, तो उस मामले में क्या है कि हमें अर्ली मेडिकल अटेंशन जरूर करनी चाहिए। अर्ली मेडिकल अटेंशन कैसे करेंगे हम? अगर हमें कोई ऐसा कुत्ता काट के जाता है, अभी गली में कुत्ता है, अनप्रोवोक्ड है, आपने उसको प्रोवोक नहीं किया है, वो आपको काट के गया, it means कि, कि आपको जाके अपने डॉक्टर को दिखाना है कि whether I need rabies injection और नॉट. फिर हमें क्या होता है कि जब आता है तो सबसे पहले क्या करना है कि सोप को, सोप के थ्रू वॉश करना है। 10 से 15 मिनट रनिंग वाटर में हमें जहाँ पे बाइट लगी है उसको हमें धोना है। धोने के बाद हमारा जो डॉक्टर है हमें एडवाइस करेगा कि A R V, anti rabies injection. Anti rabies injection जो है वो ह्यूमन डिप्लॉइड सेल है, रेबीपुर आता है, एरी रैब आता है, वो हमें 4 या 5 इंजेक्शन लगते हैं। एक हमें 0 डोज लगेगा, फिर थर्ड डे लगेगा। हमें प्रोफिलैक्सिस पूरी करनी है, ये नहीं कि हम थर्ड डे पे हम छोड़ दें, कि हमने 2 टीके लगवा लिए, हम तीसरा टीका लगवाने ना जाएं। No, it should not be done.
जी बिल्कुल बिल्कुल।
हमें होना चाहिए कि 0 लगवाया, तीन तीसरे दिन लगवाया, फिर 7वें दिन लगवाया, फिर 14वें दिन, फिर 28वें दिन। ये हमारा पुराना शेड्यूल था। नए शेड्यूल थोड़ा सा अभी 4 डोजेज का भी आ गया है इसके अंदर।
ओके।
इसके अलावा ये होता है कि भी आप बच्चों को थोड़ा सा स्ट्रे डॉग्स के पास बचा, मतलब भी उनको खेलने से रोकें कि जब लगता है कि भाई उसका अनप्रोवोक्ड बाइट कर सकता है। आपके घर में अगर डॉग है तो उसको आप वैक्सीनेशन करवाइए, पूरा कंप्लीट वैक्सीनेशन। अगर आपको वेटरनरीन एडवाइस करते हैं भी आपको रिपीट वैक्सीनेशन करवाना है तो वो भी करवाना चाहिए।
तो सर क्या ये रैबिज एक सीजनल डिजीज है, यानी कि कुछ महीनों तक ये बढ़ जाती है और कुछ महीनों के बाद ये ऑटोमेटिकली कम हो जाती है?
रेबीज वायरस जो है वो सीजनल डिजीज तो हम नहीं कहेंगे क्योंकि ये ऑल ओवर the year ही रहता है ये, लेकिन रेबीज वायरस का ये है कि भाई ये समर में ज़्यादा केसेस हमें मिलते हैं। रीज़न ये रहता है कि समर में ह्यूमंस जो है, जो इंसान है वो घर से बाहर रहता है, बच्चे बाहर खेलते हैं, तो वाइल्ड एनिमल्स यानी डॉग्स के साथ एक्सपोजर उनका ज़्यादा रहने का चांस रहता है। आप उनके पास आसपास मिल रहे हैं उनसे, वो आ, बच्चे को डॉग्स के साथ खेलने लग रहे हैं, तो बाइट्स होने का चांस ज़्यादा होता है क्योंकि आप सर्दियों में आप घर के अंदर होते हैं, एनिमल्स भी छुपे रहते हैं, कोशिश करते हैं सर्दियों में बचाव होने की।
जी।
तो इसलिए इंडिया में या ऑल ओवर वर्ल्ड देखा गया है आमतौर पे कि बाइट्स होने का चांस ज़्यादा रहता है और बाइट्स ज़्यादा होने की वजह से रेबीज़ का इन्फेक्शन होने का चांस ज़्यादा रहता है।
यानी कि एक तरह से ये सीजनल डिजीज नहीं है।
हाँ, सीजनल डिजीज़ नहीं है, लेकिन केसेस हमें सीजन में समर में ज़्यादा मिलते हैं, वो बाइट्स होने की वजह ज़्यादा वजह से वो हमारा ह्यूमन। और देखो क्या है कि जब तक ह्यूमन और डॉग आपस में मिलेंगे नहीं, बाइट नहीं होएगा, बाइट नहीं होएगा तो चांस आपको रेबीज होने का कम है। लेकिन जब जैसे एक्सपोजर हो रहा है, आप मिल, आप गली में जा रहे हैं, आप वहाँ जा रहे हैं, आप उसको प्रवोक कर रहे हैं और वो अनप्रोवोक्ड हो रहा है, तो एक्सपोजर कब हो रहा है? जब आप बाहर घूम रहे हैं।
जी बिल्कुल।
सर्दियों में आप अगर आप घर में बैठे हैं, आप मोस्टली क्या होता है कि लोग छः बजे के बाद घर बैठते हैं, तो एक्सपोजर नहीं होता, तो इसलिए फिर बाइट्स के केस हमें कम मिलते हैं।
जी बिल्कुल। तो सर ये तो सच है कि डॉग बाइट्स की वजह से रैबिज होता है, लेकिन क्या उसके अलावा स्किन पर स्क्रैचेस या फिर वायरस की वजह से भी रैबिज हो सकता है?
देखिए, रेबीज़ की हम जो जो एनिमल के जो एक्सपोजर की बात करते हैं वो हम उसको तीन ग्रेड्स में बांटते हैं।
ओके।
फर्स्ट ग्रेड है जो कि जिसमें आपका इंटैक्ट स्किन है, स्किन पे कोई भी चोट नहीं है और सिर्फ उसने उसको डॉग ने या कैट ने ऐसे उसको मतलब भी लिक किया, तो ऐसे केसेस में हमें ट्रीटमेंट की ज़रूरत नहीं होती, इंटैक्ट स्किन पे नहीं होती।
ओके।
ठीक है, ये हो गया हमारा ग्रेड वन। फिर आता है ग्रेड टू। ग्रेड टू पे होता है कि उसने स्क्रैच मारा, ठीक है, लीकिंग इज ग्रेड वन जहां पे आपको इलाज करवाने की जरूरत नहीं है। फिर आप ग्रेड टू में आते हो कि उसने स्क्रैच मारा, स्क्रैच मारा और इसके अलावा कि आपको पहले से चोट लगी हुई है, पहले से चोट लगी हुई है, उसके ऊपर उसने लिक किया। देखो फर्क होता है, इंटैक्ट स्किन पे मतलब जो नॉर्मल स्किन है उस पर अगर वो लिक कर रहा है तो हमें कोई चिंता करने की बात नहीं है। अगर हमारी स्किन ब्रोकन है, ब्रोकन का मतलब भी चोट लगी हुई है, चोट लगे हुए के ऊपर अगर वो लिक करता है, डॉग, ए बिट कैट और any of your pet animal, तो फिर हमें रेबीज वैक्सीनेशन की तरफ जाना चाहिए।
जी।
इसके बाद आता है हमारा ग्रेड थ्री। ग्रेड थ्री का मतलब होता है सीवियर बाइट, जहां पे ब्लड आ गया।
जी।
जब भी ब्लड आता है तब हमारा वैक्सीनेशन के अलावा हम इम्यूनोग्लोबुलिन देते हैं। इम्यूनोग्लोबुलिन जो है वो डिफरेंट टाइप्स के आते हैं and that is very essential. मान लो कि किसी को फेस पे काट गया, आपको ब्लड आ रहा है, और इसके अलावा कि हैवी बाइट है, और इसके अलावा कहीं पे भी ब्लड आ जाता है, मियर अपीयरेंस ऑफ ब्लड, मतलब आपको अगर खून दिखता है किसी भी वुंड में, चाहे स्क्रैच से हो या कैसे, तो वो ग्रेड थ्री में आता है। वहाँ हमें वैक्सीनेशन के साथ इम्यूनोग्लोबुलिन लगाना ही पड़ता है। इवन हमारे सिविल हॉस्पिटल में एक नया ट्रीटमेंट ऑप्शन आया जो कि बहुत ही अच्छा ट्रीटमेंट ऑप्शन है, जिसको हम मोनोक्लोनल एंटीबॉडी कहते हैं। तो हम जहाँ पे इम्यूनोग्लोबुलिन है उसकी जगह हम ट्विन रैब को यूज़ कर रहे हैं। उसमें हम क्या करते हैं कि भी आधा हमने मसल में लगाया, आधा हमने वुंड के चारों तरफ जहाँ पे आपको चोट लगी हुई है वहाँ पे हमने इन्फिल्ट्रेट कर दिया।
जी।
अब बहुत से लोगों के अंदर बड़ी भ्रांतियाँ फैली हुई हैं कि लोग क्या करते हैं कि वूंड को, जो हमारा चोट है, उसको बांध के आ जाते हैं, उसको अंदर लाल मिर्चें लगा देते हैं, उसको पूरी तरह से कवर करते हैं। कोशिश ये होनी चाहिए कि भी अगर वूंड हमारा, चोट जो है हमारी अगर ज़्यादा बड़ी नहीं है, जहाँ पे टाँके लगाने की ज़रूरत नहीं है, तो उसको ओपन छोड़ना है आपने, उसको आप बांधने की ज़रूरत नहीं है उसको, क्योंकि रेबीज़ वायरस जो है वो अगर आपका अंदर है तो वो आगे ट्रांसमिट ज़्यादा होएगा। सबसे पहले आपने उसको धो दिया, उसको वॉश कर दिया, आपने वैक्सीनेशन लगवा दी, आपने उसके साथ में जो भी डॉक्टर ने ट्रीटमेंट दिया वो दे दिया। अगर वो बड़ा वुंड नहीं है, उसको टाँके लगाने की ज़रूरत नहीं है, तो उसको आप ओपन छोड़िए, खुला छोड़िए, उसको ज़रूरत नहीं है बांधने की।
जी बिल्कुल। अ, सर मैं आपसे यही सवाल करने वाली थी कि जैसे कई बार कुत्ते के काटने पर बहुत सारे लोग डॉक्टर के पास जाने के बजाय झोला छाप या फिर झाड़ फूक के पास चले जाते हैं और वो लोग जैसे लाल मिर्च बांध देते हैं, तो क्या ये सही अ, है? इसके बारे में आपका क्या कहना है?
नहीं, ये देखो बहुत ही गलत चीज़ है। असल में क्या होता है कि कोई भी जो खुली चोट होती है उसके थ्रू हमें रेबीज ही नहीं टेटनस होने का भी चांस रहता ही है। तो इसलिए हम आमतौर पे डॉग बाइट्स की केसेस को टेटनस का इंजेक्शन भी लगाते हैं।
जी।
और टेटनस क्या है कि मिट्टी में मिलता है, मिट्टी में मिलता है। अगर आप कोई भी चीज़ उसको ये चीज़ें बांध रहे हैं ओपन वुंड में, तो उसमें आपको इवन रेबीज ही नहीं टेटनस होने का चांस भी रहेगा। तो ये तो बहुत ही गलत है, मिर्चें बांधना, वो बांधना, आपको इन्फेक्शन हो जाएगा, आपका पैर सूज जाएगा, हाथ सूज जाएगा, जहाँ पे भी आपने इस तरह से ही बांध दिया है। ये तो बिल्कुल नहीं बांधनी होती। इवन कुछ केसेस में कि भी जहाँ पे बहुत बड़ी चोट लगी हुई है, वहाँ पे डॉक्टर उसको सूचर करते हैं, उसको टाँके लगाते हैं, टाँके लगाने के बाद उसको क्लोज करते हैं। और जहाँ छोटे स्क्रैच हैं, जहाँ छोटे चोट हैं, उनको हम आमतौर पे जहाँ पे सूचर की जरूरत नहीं है उनको खुला छोड़ते हैं।
ओके।
तो ये मिर्चें लगाना वगैरह ये तो बिल्कुल ही गलत है, इसको हमें बिल्कुल रिकमेंड नहीं करते।
सर ये सुनने में आया है कि रेबीज होने पर जो है सर्वाइवल के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं, तो इसके पीछे क्या सच्चाई है?
ये बिल्कुल सही बात है। इवन रेबीज वायरस जो है वो हमारे दिमाग पे असर करता है। होता क्या है कि जहाँ पे बाइट हुई, बाइट हुई अगर आपके पैर पे, तो कुछ मिलीमीटर पर ईयर ये ट्रेवल करता है और जैसे जैसे ये चलता जाएगा उतना टाइम बढ़ता चला जाएगा।
बढ़ता जाएगा। बिल्कुल।
मान लो अगर आपके फेस पे बाइट करता है तो इसको कम टाइम मिलेगा दिमाग के ऊपर पहुंचने में, तो वहाँ उसके रेबीज, अगर रेबिड एनिमल की बाइट है तो वो आपको जल्दी रेबीज आएगा। और मान लो कि आपको पैर पे काटा है तो आपको सिर पे पहुंचने में हो सकता है कई साल लगा दे ये, और आपको वो आपको पता भी ना हो कि आपको एकदम रेबीज हो जाए।
हंड्रेड तो नहीं, 99% फैटल माना जाता है। अगर आपको रेबीज़ के ब्रेन के ऊपर, दिमाग के ऊपर अगर इन्फेक्शन आ गया है, एनसेफलाइटिस हो गया है, तो 99 of outer 100 times it is almost fatal.
इसी के साथ Sir मैं ये पूछना चाहती हूँ कि रेबीज के जो हैं वो एग्जैक्ट सिम्टम्स क्या हैं, कैसे पता चलेगा कि रेबीज हो चुका है?
लक्षण क्या है? देखिए, क्योंकि ये ऑलमोस्ट फैटल डिजीज़ है और वैक्सीनेशन के बारे में लोगों को बहुत नॉलेज है, इसके बारे में लोग कुत्ता कटवाने के बाद इमीडिएटली लगवाने आते हैं।
बिल्कुल।
ये डर ही वैक्सीनेशन की स्पीड को इसलिए इंक्रीज करता है कि लोगों को पता है कि ये हमारे लिए बहुत फैटल है। होता क्या है कि जिसको मान लो एक रैबिड डॉग है, उसने मान लो किसी को काट दिया, उसके बाद उसको मान ले फीट पे, हैंड इस पे काट दिया, लेग पे काट दिया, और अगर वो रेबीज़ है तो वो उसका इंक्यूबेशन पीरियड होता है कुछ दिन से कुछ महीने, मतलब फाइव डेज टू थ्री मंथ्स जो नॉर्मल देखा जाता है। और कुछ लोगों में ये साल के बाद भी सिम्टम दिखा सकता है, तो it's not fixed, mostly within three months ये इसके सिम्टम आ जाते हैं। और अगर सिम्टम आएंगे तो क्या होंगे? एक तो एंजाइटी होना, हाइड्रोफोबिया, जिसको रेबीज हो जाता है वो पानी पीने की तो बात छोड़ो, वो पानी देख भी नहीं सकता।
ओके।
एरोफोबिया, वो पंखे के नीचे नहीं बैठ पाएगा, वो लोगों से दूर भागेगा, उसको पागलपन के एक तरीके से लक्षण दिखाई देते हैं इसके अंदर।
ओके।
एंजाइटी, दौरे आना, और लास्ट में हमारी रेस्पिरेटरी पैरालिसिस हो जाती है, और रेस्पिरेटरी पैरालिसिस के बाद फिर हमारी डेथ हो जाती है। तो इसमें सबसे बड़ा जो लक्षण है, ऐसी कोई बीमारी नहीं है जिसमें इतना सीवियर हाइड्रोफोबिया हो कि उसको प्यास लगेगी लेकिन वो पानी नहीं पी पाएगा।
नहीं पी पाएगा।
80% में फ्यूरियस रेबीज कहते हैं इसको। 20% में पैरालिटिक होती है। पैरालिटिक वाली जो फॉर्म है उसके अंदर बंदा पैरालिसिस हो जाएगी, वो इतना निढाल पड़ा रहेगा, वो बात नहीं करेगा। लेकिन मोस्टली जो हम, क्योंकि केसेस इतने ज़्यादा नहीं होते हमारे साइड में इस, इसमें, और जो मोस्टली हमें देखने को मिलता है वो हाइड्रोफोबिया, जो मरीज होगा उसको पानी से डर लगेगा, वो पंखे के नीचे बैठ नहीं पाएगा, दौरे आने की कंप्लेंट करेगा।
ओके। हाँ।
दूसरा एक चीज़ मैं और कहूँगा कि हमें डॉग बाइट का तो पता है, लेकिन हमें बैट्स की बाइट्स का नहीं पता होता। हमारे यहाँ पे नहीं है, लेकिन अमेरिका में बैट्स के थ्रू होता है, और बैट की बाइट कई बार आपको पता नहीं चलती, और अगर आपको पता नहीं चलती तो इसलिए हम कहते हैं कि उसमें जो मेडिकल साइंस कहती है कि बैट के साथ अगर आपका एक्सपोजर हुआ है, आपका बच्चा अगर आपका सोया पड़ा और आपको कमरे के अंदर चमगादड़ मिलता है, तो आप ये मान के चलिए कि वो उसको काट के होगा और उसमें आपको रेबीज़ का इंजेक्शन लगवाना ही चाहिए।
ओके।
ये यूएस में और यूके में ये चीज़ें प्रेवलेंट हैं, डॉग्स वाली इतनी वहाँ पे प्रेवलेंट नहीं है।
ओके, ओके। सही अ, सर कई बार ये होता है कि जैसे किसी पर्सन को अगर डॉग ने बाइट कर लिया है तो अ, लोगों का ये मानना है कि उसके पास नहीं जाने देते या उसको छूने नहीं देते, उसको अलग से रखते हैं। उनका ये भी मानना है कि अगर वो इंसान किसी दूसरे इंसान को काट लेता है तो उससे भी रैबिज फैलता है। ये कहाँ तक सच है?
देखिए, एक अगर वैसे तो एक रेबीज़ जो होता है वो न्यूरोलॉजिकल सिम्टम आने के बाद कुछ ही दिन या मैक्सिमम वन टू थ्री मंथ्स तक रह पाता है, वो उसके बाद वो नहीं जिंदा रह पाता। लेकिन हाथ लगाने से, टच करने से रेबीज़ से नहीं होएगा। ट्रांसमिशन जो होता है वो सलाइवा से तो होता है और आज तक कोई ह्यूमन से ह्यूमन ट्रांसमिशन का कोई भी केस नहीं मिला।
जी।
थ्योरेटिकल पॉसिबल है, थ्योरेटिकल पॉसिबिलिटी ये होती है कि भाई उसके अंदर रेबीज़ है, उसने काटा, लेकिन ऐसे लोगों को आज तक पूरे वर्ल्ड में एक भी केस ऐसा नहीं है कि जो हम ये कहें कि human to human transmission rabies का हुआ है। और दूसरी बात, हाथ लगाने से, खाना खाने से ऐसा नहीं होता, साथ में फैलने से रेबीज़ नहीं होएगा, सलाइवा से होता है। इसलिए हम ये चीज़ भी कहते हैं कि एनिमल बाइट्स के अलावा किस चीज़ से हो सकता है। मान लो कि भाई आप ये कहो भी आपका पहले से कोई चोट लगी हुई है और किसी रेबिड एनिमल ने उसको चाट लिया है, तो चाटने से भी अगर कोई रेबीज एनिमल है तो अगर आपको चोट लगी हुई है उस चोट के ऊपर, तो वो रेबीज होने के चांस आपको बढ़ जाते हैं।
जी। ओके।
लेकिन वैक्सीनेशन जो है हमारा वो बहुत बड़ा हथियार है, बहुत ही सक्सेसफुल है। अगर आपका रेबीज़ का वैक्सीनेशन अगर आपने लगवा लिया है तो मोस्टली आपका ट्रांसमिशन आपका रुक जाता है, अगर आपका ब्रेन तक वायरस नहीं पहुंचा है तो।
ओके। अ, जैसे सर, जैसे डॉग बाइट की वजह से किसी इंसान का रेबिज हो जाता है या उसने वैक्सीनेशन भी करा लिया है, तो क्या दोबारा अगर उसको डॉग बाइट करते हैं, कोई और एनिमल बाइट करता है, तो क्या उस वजह से रेबिज तो दोबारा हो सकता है, तो वैक्सीनेशन पे क्या इम्पैक्ट आएगा उसका?
नहीं नहीं, ऐसा होता है कि रेबीज़ तो एक बार हो गया तो it is not going to come again, क्योंकि वो ऑलमोस्ट फैटल होता है।
अच्छा जी।
रेबीज़ का हम ये नहीं मानेंगे कि वो दोबारा हो रहा है, लेकिन क्या है कि हमारे पास ऐसे केस बहुत आते हैं कि भी अभी वैक्सीनेशन लगवाया था, अभी कुत्ता ने कुत्ते ने फिर दोबारा काट लिया, फिर क्या करें?
बिल्कुल।
फिर क्या होता है कि अगर उसने पांच डोज वैक्सीनेशन के ले लिए, जो हमारा पुराना शेड्यूल था वो पांच था, अब नया जो शेड्यूल आ रहा है वो जो रिसर्च कह रही है वो फोर डोजेज कह रही है, और उसके में अगर आपको दोबारा कुत्ता काट गया, अगर लेस देन थ्री मंथ्स, तीन महीने हुए अगर आपको टीका लगवाए तो आपको नहीं लगवाने की जरूरत। उसके बाद जो अगर आपका आ जाता है छः महीने में आ जाता है तो फिर डॉक्टर आपको इवेल्युएट करेंगे कि आपने टीके लगवा लिए हैं, तब हम तीन टीके लगवाते हैं, जीरो, तीन और सात। पहले दिन जीरो, फिर तीसरे दिन, फिर सातवें दिन। तो रिपीट वैक्सीनेशन अगर तीन महीने के अंडर जो है वो रिकमेंडेड नहीं है, आपका जो एनिमल है वो अगर आपको दोबारा काट गया है तो।
Okay okay okay. Sir, rabies के बाद जो ट्रीटमेंट दिया जाता है, आप उस ट्रीटमेंट के बारे में थोड़ा बताएं हमारे दर्शकों को कि किस तरह का ट्रीटमेंट रेबिज पेशेंट्स को प्रोवाइड किया जाता है।
देखिए, जो रेबिड पेशेंट्स हैं वो तो बहुत कम होते हैं।
हाँ जी।
जो जिनको रेबीज़ हो गया है वो टर्शरी केयर सेंटर पे और एनसीडीसी दिल्ली जैसे तीन सेंटर हैं जहाँ पे रेबीज़ के सैंपल जांचे जाते हैं, एनआईवी पुणे, एनसीडीसी, निमहंस बेंगलोर। तो रेबीज़ का जो ट्रीटमेंट होता है वो सपोर्टिव होता है जब किसी बंदे को रेबीज़ हो गया तो। और दूसरी बात ये होती है कि सपोर्टिव ट्रीटमेंट के अलावा अलग अलग टेक्नोलॉजी हैं जिसके बारे में बड़ी कंट्रोवर्शियल हैं कि भी कोमा में डाल के किया जाता है और बहुत कम केस हैं जिसके अंदर ऐसा बचाव हो पाया।
बिल्कुल।
मेरे ख्याल से ऑल ओवर वर्ल्ड 38 केसेस हैं या 30 से 35 केसेस हैं जिनको बचाया जा सका है, वो भी बड़े मल्टीपल थेरेपी। ट्रीटमेंट हमारा जो है वो बेसिकली डिपेंड करता है वैक्सीनेशन पे, और वैक्सीनेशन हमारा एडुकेट हो जाए उसके बाद पोस्ट एक्सपोजर के बाद तो हम काफ़ी हद तक बचाव कर सकते हैं। मैंने आपको पहले भी बताया था कि मोनोक्लोनल एंटीबॉडी आ गई है, वो हम इम्यूनोग्लोबुलिन की जगह यूज़ कर सकते हैं। ग्रेडिंग के हिसाब से आप वैक्सीनेशन करवाइए। वैक्सीनेशन हमारा फाइव इंजेक्शंस हैं, आपने जीरो डोज है, फिर थर्ड डोज है, फिर सेवन्थ डे पे है और फिर फोर्टीन्थ पे है, फिर ट्वेंटी एट्थ डे पे।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। जी सर, बिल्कुल। तो दर्शकों, आज इस तरह से हमने डॉक्टर अजय चुग के साथ रेबीज के बारे में बहुत अच्छे से जाना और बहुत अच्छे से समझा, और मैं आशा करती हूँ कि आप अपने परिवार और अपने समाज को रेबीज जैसी जानलेवा बीमारी के बारे में जागरूक करने की कोशिश करेंगे। और फिर मिलते हैं एक नए प्रोग्राम के साथ। तब तक अपना ख्याल रखें, स्वस्थ रहें, खुश रहें। धन्यवाद।